आप देख रहे हैं हलचल टीवी नियूज आप बादल देखते रहते हैं और ऐसे में बरसात होने का नाम नहीं ले रही ऐसे मिया किसान हर साल एक एकड में बारा से पंदरा क्विंटल गेहु निकालते थे इस बार उसका आधा ही रह जाएगा जबकि उतर भारत में गेहु की हर साल बंपर पैदावार होती है किसानों की माने तो इन दिनों गेहु की बाले नहीं निकलती क्योंकि इन दिनों तो गेहु पूरे यावन में होती है और किसान उसको देखकर बहुत खुश होता है हाला कि इन दिनों अगर कुरा भी पड़े तो उससे भी गेहु की फदल काफी अच्छी होती है लेकिन ऐसमें यहां समय से पहले गेहूं पकर तयार होने लग गई है तो गेहूं की बालें जिसे छली भी खा जाता है उसमें दाना भी नहीं होगा अगर होगा तो वह बहुत बारीक होगा यदि गेहूं जब पकर तयार होगी अगर तब बारिश होती है तो किसानों के लिए और भी मुसीबत भरा काम होगा सके लिए जाड में हैं जी बहुत तकडी कमी है जी तब सपरे जो हम कर रहे हैं अब देखा पिछे हम सपरे करवा रहे हैं तो उसमें सपरे करवाने से भी दो दो बार सपरे कर वाजिया लेकिन तब भी अड नहीं मर रहा है तो इसको लेके बड़े चिंतित हैं सार्व सभी किसान और दुआई बिल्कुल भी काम नहीं कर गिया पता नहीं अब कैसा है बारिस की तरफ देखने कर थोड़ी बारिस हो जाए तो सायद किसान को कुछ लाब हो जाए इसमें स्टार्टिंग में सोखा चला था मोसम टेंपरेचर दिन का टेंपरेचर रहा ही था और रात का टेंपरेचर कम नहीं था वो भी ज्यादा ही था उस टाम थोड़ी सी समस्या आये थी बही कई जगें जो ये रड़ेमरिजन्स होगी थी पर उसके बाद मोसम में काभी सुधार दिन में सनी डेज गाकी रहे और रात का टेंपरेचर लोज लगा था जिससे समस्या खतम होगी थी हाँ पिलारतवा की समस्या है उनीस के करीब हमने के डिटाट की इंजिन में समस्या है उसके लिए प्रोपिगोनाजल पंगी साइड है उसका सफरी किसान बढ़ना होता है और विबाग ने भी करीबन साथ जालेटर के करीब फिप्टी परसेंट पर यह दो आई विचरित की है अब इसकी कोई समस्या नहीं है तो दिसरा चेपपा है बलेक अपट जिसको बोलते हैं उसकी समस्या करतों में है वो समस्या वहां ज्यादा है जहां किसान यूरिया का इसकी समस्या नहीं रही है यमना नगर से हल्चर टीवी के लिए विनो धिमान की रिपोर्ट आप देख रहे हैं हल्चर टीवी न्यूज